दोस्तों, वैसे तो आज के समय में सामने आए आंकड़ों के अनुसार दुनिया भर में हर तीन सेकंड में एक divorce हो जाता है, जिसमें अगर सिर्फ यूएस की बात करें तो हर 36 सेकंड में यूएस में एक divorce होता है, यानी वहां हर साल आठ लाख छिहत्तर हजार कपल पूरी तरह से अलग हो जाते हैं। पर इससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि उनमें से कुछ तलाक तो ऐसे होते हैं जो पूरी दुनिया के चर्चा का विषय बन जाते हैं। और आज इस वीडियो में हम ऐसे ही दस divorce के बारे में जानने वाले हैं जो कि दुनिया में इतने महंगे थे कि दुनिया के कई सफल देशों की जीडीपी तक उन तलाक के अमाउंट से पीछे रह गई है। और इतने महंगे तलाक को देखकर आप यही बोलने वाले हैं कि इतने पैसे हमें दे देते तो हम तो अपना देश ही बना लेते। तो देर न करते हुए आइए वीडियो शुरू करते हैं, पर उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक करके नए व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नंबर दस, ऋतिक रोशन और सुजैन खान। वैसे तो ऋतिक रोशन साल 2021 के अनुसार बॉलीवुड के फोर्ब्स इंडिया Celebrity के दूसरे सबसे शक्तिशाली यानी पावरफुल एक्टर थे और साथ ही साथ बॉलीवुड के सबसे एक्सपेंसिव पेड एक्टर में से एक है, जिस वजह से ऋतिक रोशन का divorce इतना ज्यादा एक्सपेंसिव हुआ कि वो दस सबसे महंगे तलाक के लिस्ट में शामिल हो गया। दरअसल ऋतिक और सुजैन के divorce में अफवाह ये थी कि कंगना रनावत और ऋतिक रोशन के बीच एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के कारण सुजैन और ऋतिक में तेरह साल बाद 2019 में तलाक ले लिया था। दरअसल ऋतिक से सुजैन ने divorce के लिए 400 करोड़ रुपए की डिमांड की थी, जो कि 380 करोड़ रुपए में फाइनल हुआ। हालांकि फिर भी ऋतिक और सुजैन आज भी एक अच्छे दोस्त हैं और divorce के बाद ऋतिक और सुजैन दोनों ही दुनिया में अपने इतने महंगे divorce के कारण काफी प्रसिद्ध भी हो गए थे। तो फिलहाल अब जानते हैं अगले महंगे divorce के बारे में। नंबर नौ, क्रेग मकाओ और वेंडी मकाओ। दरअसल क्रेग मकाओ एक सेलुलर पायनियर और उनकी पत्नी वेंडी मकाओ एक कैलिफोर्निया न्यूज़पेपर की पब्लिशर है। क्रेग मकाओ ने बहत्तर साल की उम्र में दो शादियां की, लेकिन दोनों ही शादी का नतीजा उन्हें अंत में तलाक लेना पड़ा। दरअसल क्रेग मकाओ ने वेंडी मकाओ से शादी के 21 साल बाद ही साल उन्नीस सौ संतानवे में दोनों के व्यक्तिगत मतभेद के कारण आपस में एक दूसरे से तलाक ले लिया था। वैसे क्रेग मकाओ और वेंडी मकाओ का divorce 460 मिलियन डॉलर के साथ दुनिया का नौवां सबसे महंगा divorce बन गया था, जो कि इतिहास से आज तक हमेशा से टॉप की लिस्ट में रहा है। और तो और इस divorce के कारण वेंडी मकाओ यूएसए की सबसे धनी लोगों की सूची में 400 नंबर पर भी आ गई थी। हालांकि ये तलाक आज से कई साल पुराना है, लेकिन आज भी इस divorce का चर्चा दुनिया भर में किया जाता है। नंबर आठ, दिमित्री और एलिना राइबोलेव। दिमित्री एक रूसी बिजनेसमैन के साथ साथ रूस के चौदहवें सबसे अमीर व्यक्ति भी थे, जब उनका तलाक हुआ था। शायद ये भी एक बड़ी वजह हो सकती है जो इनके तलाक की चर्चा दुनिया भर में हुई, और हो भी क्यों ना, इतना एक्सपेंसिव divorce होने के साथ साथ साल 2008 से लेकर 2014 तक यानी 5 से 6 साल तक इन दोनों के divorce का केस चला, जो कि उस देश के हिसाब से काफी लंबा चला था। हालांकि पहले एलिना का divorce मात्र 4.5 मिलियन डॉलर का ही था, लेकिन एलिना इस रकम से संतुष्ट नहीं थी, जिसकी वजह से एलिना ने फिर से कोर्ट में अपील किया और उसकी रकम बढ़ाकर 604 मिलियन डॉलर में सेटलमेंट का सौदा किया, जो कि अगर भारतीय रुपए में देखें तो लगभग आज के समय में पैंतालीस हजार करोड़ रुपए होते हैं। वैसे अफवाह है कि दिमित्री और एलिना के divorce सीरियल इनडेफिलिटी की वजह से एलिना ने दिमित्री से divorce ले लिया था। खैर, अब चलते हैं अगले divorce की तरफ। नंबर सात, टाइगर वुड्स और एलिना नॉर्दिग्री। टाइगर वुड को दुनिया के सर्वश्रेष्ठ गोल्फर यानी गोल्फ वर्ल्ड के स्टार प्लेयर के रूप में जाना जाता है। टाइगर वुड्स साल 2010 में दुनिया के सबसे अमीर प्लेयर भी रह चुके हैं, लेकिन दुख की बात तो ये है कि 45 साल की उम्र में ही गोल्फ की दुनिया के बादशाह टाइगर वुड अपनी बुरी आदतों की वजह से अपनी जिंदगी और अपना करियर दोनों ही पूरी तरह बर्बाद कर लिया। दरअसल टाइगर वुड ने मॉडल एलिन नॉर्दिग्री से शादी तो कर ली, पर इन दोनों की शादी छह साल भी बहुत मुश्किल से ही चली, क्योंकि टाइगर वुड के बारे में ऐसा कहा जाता है कि टाइगर वुड ने पांच से भी ज्यादा शादियों के साथ साथ सौ से भी ज्यादा लड़कियों के साथ अपना एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी रखा था, जिसकी वजह से टाइगर वुड्स की पत्नी एलिन ने साल 2010 में 710 मिलियन डॉलर के साथ समझौता करके टाइगर वुड से divorce करके अलग हो गई, जो कि भारतीय रुपए में देखे तो लगभग पाँच हजार दो सौ अठहत्तर हजार करोड़ रुपए होते हैं। और ये divorce होते के साथ ही दुनिया के सबसे महंगे divorce में भी शामिल हो गया। फिलहाल अब जानते हैं इससे भी महंगे divorce के बारे में। इस सूची में नंबर 6 पर है हारोल्ड हैम एंड सुइयान। हारोल्ड यूएसए के 224वें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। साथ ही हैरोल्ड हैम कॉन्टिनेंटल रिसोर्सेज के ओनर भी हैं, जिन्होंने दो शादी कर रखी है, जिससे हैरोल्ड को पांच बच्चे भी हैं। दरअसल हैरोल्ड हैम ने दूसरी शादी सुइयन से की थी, जो कि एक इकोनॉमिस्ट और एडवोकेट भी है। वैसे तो हैरोल्ड और सुई की शादी साल 2005 में हुई थी, लेकिन दोनों शादी के 17 साल बाद ही अलग हो गए। हालांकि अलग होने के बाद भी 6 साल तक दोनों ने तलाक लेने का फैसला नहीं लिया था, पर शादी के 24 साल बाद दोनों ने तलाक लेने का फैसला ले लिया और इस divorce को 974 मिलियन डॉलर के समझौते के साथ दोनों द्वारा खत्म किया गया, जो कि भारतीय रुपए में देखे तो लगभग सात हजार दो सौ इकतालीस हजार करोड़ रुपए होते हैं। और ये समझौता होते ही दोनों का रिश्ता पूरी तरह खत्म हो गया।
नंबर पाँच, Steve and Ellen Wynn. Steve एक रियल एस्टेट डेवलपर और कला संग्रहकर्ता भी है, यानी आर्ट कलेक्टर। और तो और स्टीव लॉस वेगस कैसीनो के एक बड़े खिलाड़ी भी हैं। और वहीं स्टीव की पत्नी एलन विन पेशे से एक फिलैंथ्रोपिस्ट है। दरअसल इन दोनों की सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि स्टीव ने एलन से ही दो बार शादी की है, जिसमें पहली शादी तेईस साल चली और दूसरी शादी उन्नीस साल ही चली और फिर divorce हो गया। हालांकि इनके पहले तलाक के अकॉर्डिंग दूसरा तलाक काफी ज्यादा एक्सपेंसिव था, क्योंकि दूसरा तलाक लगभग एक बिलियन डॉलर का हुआ था, जो कि अगर भारतीय रुपए के अनुसार देखें तो लगभग चौहत्तर सौ चौंतीस हजार करोड़ रुपए होता है, जिसके कारण स्टीव और एलिन का divorce आज दुनिया के टॉप लिस्ट में शामिल है। फिलहाल अब अगले divorce के बारे में जानते हैं। नंबर चार, Bernie and Slavica Radic Elliston. Bernie Elliston ने दूसरी शादी अपने से 28 साल की छोटी लड़की यानी क्रोएशियाई मॉडल स्लाविका से साल उन्नीस सौ पिचासी में की थी। दरअसल बेर्नी एलिस्टोन फार्मूला वन के एग्जीक्यूटिव है, जो कि यूके के सबसे अमीर लोगों में आते हैं। साथ ही अब तो इनका नाम सबसे महंगे divorce की लिस्ट में चौथे नंबर पर भी आता है। वैसे तो किसी भी तलाक को होने में कम से कम छह महीने लग जाते हैं या इससे भी ज्यादा, लेकिन बेर्नी और स्लाविका का divorce साल 2009 में एक मिनट से भी कम में हो गया था, क्योंकि इनके तलाक के कागजों में ऐसा कोई रीजन ही नहीं था जिससे दोनों को समझौता करने के लिए कोर्ट द्वारा कोई आदेश दिया जाए या उनको कुछ कहा भी जाए। लेकिन फिर भी ये divorce Expensive divorce था, जिसमें लगभग 1.2 बिलियन डॉलर का भुगतान करना पड़ा था बेर्नी को, जो कि भारतीय रुपए के अनुसार लगभग आठ हजार नौ सौ इक्कीस हजार करोड़ रुपए होता है, जिससे आप समझ सकते हैं कि ये divorce भारतीय रुपए के हिसाब से कितना महंगा divorce है। इस सूची में नंबर तीन पर हैं रूपर्ट मार्दोच और अन्ना मारिया। वैसे तो 90 साल के मार्डोक एक ऑस्ट्रेलियन अमेरिकन बिलियनियर बिजनेसमैन है, जो कि एक मीडिया टाइकून और इन्वेस्टर भी हैं। और वहीं दूसरी तरफ उनकी पत्नी अन्ना मारिया एक स्कॉटिश जर्नलिस्ट के साथ साथ एक बेहतरीन नोवेलिस्ट भी है। वैसे इस वीडियो को बनाने के बाद भी हमें ये बात समझ नहीं आई कि ऐसी क्या बात है अमेरिका के लोगों में जो उस देश में तलाक की संख्या दुनिया में सबसे ज्यादा है आज, क्योंकि अमेरिका में कितनी भी लंबी शादी चली हो, अंत में अक्सर लोग तलाक ही लेते हैं। वैसे रूपर्ट मार्दोच और अन्ना मारिया की शादी तो 31 साल चली, लेकिन फिर भी मार्दोच ने एमिकेबल सेपरेशन की वजह से साल उन्नीस में लगभग 1.7 यूएस बिलियन डॉलर का भुगतान किया, जो कि भारतीय मुद्रा में देखे तो लगभग एक लाख अड़तीस हजार करोड़ रुपए होता है। और तो और इतना ही नहीं, साल 1999 में पूरी तरीके से तलाक लेने के 17 दिन बाद ही रूपर्ट मार्दोच ने शादी भी कर ली। फिलहाल अब चलते हैं नंबर दो की तरफ।
नंबर दो, Jeff Bezos और मैकेंजी स्कॉट। वैसे तो आज दुनिया में शायद ही कोई ऐसा देश होगा जहां amazon का सिक्का ना चलता हो और उसी विश्व प्रसिद्ध कंपनी के मालिक हैं Jeff Bezos. हालांकि जितना Jeff Bezos अपनी कंपनी amazon के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं, उतने ही पॉपुलर दुनिया भर में वो अपने महंगे तलाक के लिए भी हो गए थे, क्योंकि उनका तलाक था ही इतना शानदार। दरअसल जैसी जेफ ने मैकेंजी को amazon की चार प्रतिशत की हिस्सेदारी दी, वैसी मैकेंजी दुनिया की चौथी सबसे अमीर महिला बन गई। यानी मैकेंजी को 11,220 मिलियन डॉलर amazon का शेयर मिला था उस समय। साथ ही 38 बिलियन डॉलर Jeff Bezos ने मैकेंजी को समझौते के लिए चुकाया और तब जाकर इनका divorce दुनिया का सबसे पॉपुलर और बेहद महंगा divorce बन गया था। क्योंकि आपको जानकर हैरानी होगी कि मॉरिशस जैसे सफल देश की जीडीपी भी चौदह पॉइंट उनचालीस बिलियन डॉलर है। यानी ये तलाक इतना महंगा था कि मॉरिशस जैसे देश की जीडीपी को तीन बार खरीद सकता है। नंबर एक, बिल गेट्स और मेलिंडा फ्रेंच गेट्स। माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर और दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से एक बिल गेट्स ने 27 साल बाद अपनी पत्नी मेलिंडा से तलाक ले लिया था। वैसे बिल और मेलिंडा के तीन बच्चे हैं जो कि आज भी बिल और मेलिंडा गेट फाउंडेशन के नाम से ही चलता है, जिस वजह से दोनों आज भी साथ ही काम करते हैं तलाक लेने के बाद भी।
अले ले ले।
लेकिन जब बिल गेट्स और मेलिंडा ने तलाक लिया था तब वो दुनिया का सबसे महंगा तलाक बन गया था, जो कि इतना महंगा था कि वो नेपाल की टोटल जीडीपी से भी डबल हो गया था। मतलब divorce के समझौते की अमाउंट थी तिहत्तर बिलियन यूएस डॉलर, जो कि भारतीय रुपए में लगभग चौवन लाख हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा होता है, जिसको देखकर ऐसा लगता है कि अमेरिका में divorce में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का जंग चल रहा है। वैसे दोस्तों आपकी क्या राय है इस वीडियो को लेकर? आपको इस वीडियो में किसके divorce का अमाउंट सुनकर हैरानी हुई, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।